नारायन तलाब की मेड़ फूटने की घटना के दूसरे दिन राज्यमंत्री प्रतिमा बागडी निरिक्षन करने के लिए पहुँची है और इस दौरान कलेक्टर अनुराग वर्मा और अन्य विभाग के अफसर मौजूद थे इस दौरान मेड़ फूटने के कारण घरों में तलाब का पानी घुसने से हुए नुकसान और मेड़ फूटने का कारण बस्ती में रहने वाले सेवा निवरित पुलिस कर्मचारी ने राज्यमंत्री और कलेक्टर को अपनी आप बीती बताई लिखिन मौके पर मौजूद अफसर उसकी बात को मानने ही को तयार नहीं थे कलेक्टर भी भड़क गए उन्होंने सेवा निवरित पुलिस कर्मचारी से कहा अपनी बात कहली न अब चलो फिर भी सेवा निवरित पुलिस कर्मचारी अपने अक्सान का दर्द बया कर रहा था और के एगो को टच कर गया एक फर्यादी की फर्याद जब सेवा निवरत पुलिस करमशारी ने अपने उकसान का दर्द बया किया तो कलेक्टर सहाब घुस्से में आग बबूला हो गए और कह डाला नाप कराओ मकान हटाओ कलेक्टर के खुससे का वीडियो वारल हो रहा है है पानी उपर से लेहते हैं हमने नहीं किया पानी यह नाला नहीं हो नाली है शिरिमान नाली हम एक फुट नहीं का यहां हमारे तीस भाई तीर पर नहीं है अब बताई हमारा घर गिर जाता हम जरीबाद भी कहा जाते रिटार्मेंट डावनी हम भूखों मर जाते हमने नहीं किया पानी यह नाला नहीं हो नाली है शिरिमान नाली हम एक फुट नहीं का यहां हमारे तीस भाई तीस भाई तीर पर नहीं है और यह विडियो सामने आने के बाद साफ है कि एक बार अगर आप किसी फर्यादी की बाद को ठीक तरीके से सुन लें उसके बारे में जाच परताल कर लें और जरूरी नहीं कि हर किसी ने अतिक्रमन किया ही हुआ हो शैलेंद्र भदौरिया भुपाल से शिवेंद्र बगिल सतना से दोनों से योगी हमारे साथ इस वक्त मौझूद है शैलेंद्र आपके पास मैं आऊँगा लेकिन शिवेंद्र एक फिल्म आई थी उस फिल्म में एक डायलोग था विलन कहता है कि कुछ भी करने का पर अपना नाम लेकर कहता है कि फलाना के इगो को हर्ट नहीं करने का कलेक्टर साब का इगो काफी हर्ट होगा शिवेंद्र उस वक्त पतादों की जो फरियादी थे उनी की बातों को सुनकर एक्टलेटर साथ का इगो टकराया और उने घर की ना पराने और गिराने के आदेश तुरंद जारी कर दिये मैं बतादों की पिछले दो घंटे से मैं उसी बस्ती में मवजूद हूँ जहां पे ये कृतिम प्रलाया आई हुई थी यहां के हालाट बस्ते बत्तर हैं यहां लोगों के एक दाना नहीं बच्चा है जिसका वो निवाला अपने मुख में डाल सके पूरा घर जो है के अंदर पानी था और यहां तक कि कई लोग वह भी गये थे लेकिन गनीमत यह थी कि कहीं बाड़ी पकड़ कर वो सुरचित हो गये तो किसी को यहां का सहारा मिल गया मैं आपको बता दूं कि 72 घंटे हो चुकिये हैं अभी तक कोई भी जनप्रत ने दी और नहीं प्रसासन हो यहां पे रह रहे हैं सरकार को टैक्स दे रहे हैं लेकिन इसके बाद यूद भी उनको कोई सुग्धा नहीं मिल पा रही है और जब इस तरह का कृतिम प्रेल आई जाती है तो उन पर ही दोस माला जाता है बिलकुल शिवेंदर और ये बड़ी समस्या भी है शैलेंदर हम अक्सर देखते हैं और तालाब के किनारे या नाले के आसपास शैलेंदर जब घर बने होते हैं एक प्रसेप्शन लोगों का बना हुआ है और एक रिटार्ट पुलिस कर्मचारी जिसने अतिक्रमन किया हो सकता ये पहले से प्रसेप्शन बना हुआ है पूर्वा ग्रसे ग्रसित अधिकारी जब मौके पर पहुँचेंगे तो क्या फर्यादी के फर्याद सुनेंगे वहाँ पर मौके पर प्रतिमा भागडी भी मौझूद है उसके सामने कलेक्टर साब जमीन से उपर हो रहे थे अधिके बिल्कुल आपने ठीक कहा कि जब जो सरकारी अधिकारी है या करमचारी है उनकी जिम्मेदारी है कि यदि किसी के दौरा कोई सी तरह की कोई परेसानी की सकायत की गई तो उसका जमीन पर जाकर यह नहीं मौके पर जाकर उसका निराकरन किया जाए और निराकरन की खबरे सामने आई थी कि चाहे कलेक्टर हो या दूसरे अधिकारी हो कई बार ऐसा देखने में आता है कि फर्यादी जब फर्याद लेकर पहुंचता और उल्टी उसी को डांट पिला दी जाती है तो ऐसे में मद्दिप्रदेश की सरकार ने कई सक्त कारवाईया भी किये बाहत आपने ठीक कही कि जो नदी के आसपास हो या तालाब के आसपास जो मकान बनाए जाते हैं उसको अकसर यह मान लिया जाता है कि वो अबैद तोर पर है लेकिन अगर अबैद तोर पर भी मकान बने हैं तो उसकी जिम्मेदारी भी सरकारी अधिकारियों को लेनी होगी क यदि अगर जो वो कह रहे हैं कि अबैद है तो उसकी नफ्ती कराई जाने चाहिए लेकिन जिस तरीके से हमारे सरयोगी बता रहे हैं काफी लंबा समय हो गया कोई टीम भी वा नहीं पहुंची हुई है और जिस तरीके से जो पानी है उसके भरने से जो नुक्सान हुआ है उन भी बाड की बात होती है या इस तरह की जो दुरगटना होती है उस पर सतकाल जो है इनको पहले रेस्क्यू करके दूसरी जगा बस्थापत करना चाहिए ता और इसके साथ ही इनके खाने पीने का इंतिजाम भी करना चाहिए लेकर यहां नजर आती है आप भी संभवे की इ इसा है या बड़ा नेता है वो अगर मौके पर पहुंचता है तो अमूमन अधिकारी उनके सामने इस तरह की परिशानिया खुद रखते हैं वो जो शिकायत करता है जो फर्यादिये उसके प्रतिनिधी बन जाते है और फिर वो राज्यमंत्री के सामने उन बातों को रखते कि आप बताईए आप से जिस कीजिए कि इसका हल कैसे निकलेगा यहां राज्यमंत्री को देखकर कलेक्टर महोद है वैसे ही अपने इगो के उपर सवार हो गए और पहले ही नाब जो करके घर अटाओ का आदेश वो देते नजर आए अलाकि इस बारे में जरूर निश्यत सरकार को भी सोचना चाहिए प्रशास्तिक अधिकारियों को भी इस पूरे मामले में बाचीत करने की कोशिश भी उन्हें करनी चाहिए कि फर्यादी से आप बात करने कुछ देर उसकी समस्या को सुन ले संभव है कि वो खुद ही इस बारे में हल बता दे आपको कि इसका हल कैसे निकलना लेकिन इतना समय हो गया पानी भरा हुआ है लोगों को अभी प्रात्मिक स्तर पर कैसे बीच बचाओ कैसे इस पानी से बचने की कोशिश इस गंदगी से बचने की कोशिश लोग वहां कर रहे हैं कि मैं आपको बताते हैं कि हालत बत्ते बत्तर है चारो तरफ बद्दू का मार है प्रेड़ पौधे गिरे हुए हैं लोगों के भाहन बहे थे उसको लिकाल करकर वो मेकैनिकों के पास बेजे जा रहे हैं लेकिन मैं आपको बता दूँ कि 72 घंटे में नगर नहीं गाम और ज बत्ते बत्तर हैं और मैं आपको बता दूँ कि क्लेक्टर साहब को साथ इसी बात गुस्सा आया होगा कि कहीं असनों हो कि मुझे कुछ बिवस्ताएं करनी पड़ेगी जिसको वो डाट फटकार कर रहे हैं जिसका घर गिराने से और मुझे लग रहा है क्लेक्टर साहब का उनका शांत नहीं हुआ है बरहाल बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का हमारे साथ जुड़ने के लिए बात करने के लिए